अगर आप मेडशिन खाते हो कॉरोना भाइरस को रोपने के लिए तो ये वाइरस समझ जाता है। और ये वाइरस अपने अंदर चेंजिस ले आता है, जिससे मेडिसन हमारे बॉड़ी में इन इफेक्टिव हो जाता है, अब बात करेंगे कि कोरोना केसे फेलता है, जब एक संक्रमित बेक्टी खासता है और चीतता है, और वो चींग सुष्ट बेक्टी के आँख, मूम और न जिसे की फोन, डूरलक, न्यूसपेपर, कप, पेन, कम्प्यूटर में कुछ काम कर रहा है, कम्प्यूटर की वो माउस, सीडियो के हैंडल, किसी मास्क, किसी की मास्क, लिप्ट बटन, इन सारी चीजों को छूने के बाद सुस्तबेक्टी अपना आँख, मूम, नाख और किसी और को छूने तो सब इस भाइरस से संक्रमित हो सकते हैं अब बात करेंगे कि करोना भाइरस से केसे हम अपने आपको बचा सकते हैं। कोई संक्रमित बिक्टी अगर खास रहा है और छिंग रहा है तो उससे कम से कम एक मीटर की दूरी रखनी चाहिए। अगर आप संक्रमित चीजों के कंटक्ट में आते हो तो अपना हाथ 20 सेकेंड तक साबून से और हैंडवास से अच्छे से धोने। बार बार अपने आंक, मूँ और नांको नाचूए। जो जो चीज संक्रमित बिक्टी यूज करते हैं उससे नाचूए। खासी और चीज के समय मूँ को टिस्चू कपड़े और कोहनी से डगले। खासी और चीज के समय मूँ को टिस्चू कपड़े और कोहनी से डगले। यदि आप असुस्त मेसुस करते हैं तो डक्टर की सल्हा ले। तो धनक्रश पान के समय मूँ करते हैं अव्यू करते हैं कि है और मिझेव से और प्रका प्रवक, जवस्ट आपटें रखना ≤ मैंने स्टेश।